अध्याए नौ मैं मसीह में सच कहता हूँ, छूट नहीं बोलता, और मेरा विवेक भी पवित्र आत्मा में कवाही देता है, कि मुझे बड़ा शोक है, और मेरा मन सदा दुखता रहता है. क्योंकि मैं यहां तक चाहता था, कि अपने भाईयों के लिए, जो शरीर के भाव से, मेरे कुटुम्बी हैं, आप ही मसीही से शापित हो जाता। वे इस्राइली हैं, और ले पालगपन का हक और महिमाई, और वाचाएं, और व्यवस्था, और उपासन और प्रतिग्याएं उनहीं की हैं, पुर्खे भी उनहीं के हैं, और मसीही शरीर के भाव से उनहीं में से हुआ, जो सब के उपर परम परमेश्वर, युगान युग परन्तु ये नहीं कि परमेश्वर का वचन टल गया, इसलिए कि जो इस्राइल के वंशज हैं, वे सब इस्राइली नहीं, और ना इब्राहीम के वंश होने के कारण सब उनकी संतान ठेरे, परन्तु लिखा है कि इस हाख ही से तेरा वंश कहलाएगा अर्थात, शरीर की संतान परमेश्वर की संतान नहीं, परन्तु प्रतिग्या के संतान वंश किने जाते हैं, क्योंकि प्रतिग्या का वचन ये है, कि मैं इस समय के अनुसार आऊँगा, और सारा के पुत्र होगा और केवल यहीं नहीं, परन्तु जब रिबका भी एक से अर्थात, हमारे पिता इस हाख से गर्भवती थी, और अभी तक ना तो बालक चन में थे, और ना उन्होंने कुछ भला या बुरा किया था उसने कहा, कि जेठा छुटके का दास होगा, इसलिए कि परमेश्वर की मनसा, जो उसके चुन लेने के अनुसार है, कर्मों के कारण नहीं, परन्तु बुलाने वाले पर बनी रहे जैसा लिखा है, मैंने याखूब से प्रेम किया, परन्तु ऐसों को अप्रिय जाना सो हम क्या कहें, क्या परमेश्वर के यहां अन्याय है, कदा भी नहीं, क्योंकि वो मुसा से कहता है उसपर क्रिपा करूंगा सो ये ना तो चहने वाले की ना दोड़ने वाले की परंतु दया करने वाले परमेश्वर की बात है क्योंकि पवित्र शास्त्र में फिरौन से कहा गया मैंने तुझे इसी लिए खड़ा किया है कि तुझ में अपनी सामर्थ दिखाऊं और मेरे नाम का प्रचार सारी प्रित्वी पर हो सो वो जिस पर चाहता है उस पर दया करता है और जिसे चाहता है उसे कठोर कर देता है सो तु मुझसे कहेगा वो फिर क्यों दोश लगाता है कौन उसकी इच्छा का सामना करता है हे मनुष्य, भला तू कौन है जो परमेश्वर का सामना करता है। क्या गड़ी हुई वस्तू गढ़ने वाले से कह सकती है कि तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया है। क्या कुमहार को मिट्टी पर अधिकार नहीं कि एक ही लोंधे में से एक बरतन आदर के लिए और दूसरे को अ अनादर के लिए बनाये। तो इसमें कौन सी अचंभे की बात है कि परमेश्वर ने अपना क्रोध दिखाने और अपनी सामर्थ प्रकट करने की इच्छा से क्रोध के बरतनों की जो विनाश के लिए तयार किये गए थे बड़े धीरत से सही। और दया के बरतनों पर जिन्हें उसने महिमा के लिए पहले से तयार किया अपने महिमा के धन को प्रकट करने की इच्छा की अर्थात हम पर जिन्हें उसने ना केवल यहूदियों में से वरन अन्य जातियों में से भी बुलाया जैसा वो होशे की पुस्तक में भी कहता है कि जो मेरी प्रजा ना थी उन्हें मैं अपनी प्रजा कहूंगा और जो प्रिया ना थी उसे प्रिया कहूंगा और ऐसा होगा कि जिस जगह में वे उनसे ये कहा गया था कि तुम मेरी प्रजा नहीं हो उसी जगह वे जीवते परमेश्वर की संतान कहलाएंगे और यशया इस्राइल के विशे में पुकार कर कहता है कि जाहे इस्राइल की संतानों की गिंती समुद्र के बालू के बराबर हो तो भी उन में से थोड़े ही बचेंगे क्योंके प्रभू अपना वचन पृत्वी पर पूरा करके धार्मिक्ता से शीक्र उसे सिथ करेगा जैसा यशया ने पहले भी कहा था कि यदी सेनाओं का प्रभू हमारे लिए कुछ वंश न छोड़ता तो हम सदोम की नाई हो जाते और अमोरा के सरीखे ठहरते सो हम क्या कहें ये कि अन्य जातियों ने जो धार्मिक्ता की खोज नहीं करते थे धार्मिक्ता प्राप्त की अर्थात उस धार्मिक्ता को जो विश्वास से है परंतु इस्राइली जो धर्म की व्यवस्था की खोज करते हो उस व्यवस्था तक नहीं पहुँचे किसलिए इसलिए कि वे विश्वास से नहीं परन्तु मानो कर्मों से उसकी खोच करते थे उन्होंने उस ठोकर के पत्थर पर ठोकर खाई जैसा लिखा है देखो मैं सियोन में एक ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चटान रखता हूं और जो उस पर विश्वास करेगा वो लज्जित ना होगा